अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, हमने गो थ्रू किया कि रिसर्च में हमारे पास कॉन्फ्लिक्टिंग रिजल्ट मौजूद हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि बच्चों की Literacy Skills के ऊपर ई बुक के क्या असरात हैं, क्या वो सिग्निफिकेंट हैं, इनसिग्निफिकेंट हैं, क्या वो प्रिंट बुक से डिफरेंट हैं, बेहतर हैं या कम बेहतर हैं, या उनमें कोई फ़र्क नहीं है अगर आप बच्चों को इलेक्ट्रॉनिक बुक से पढ़वाएं या आप बच्चों को प्रिंट बुक के थ्रू पढ़ाएं। सो लेट्स सी कि हमारे पास क्या Research Insight आती है। जब हम कंपेयर कर रहे होते हैं डिजिटल बुक्स को और प्रिंट बुक को, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हमारे सामने आती है being as a teacher, being as a academics, के जो आप लोग, हम तमाम लोग एकेडमिक्स के साथ इन्वॉल्व हैं, वो ये आती है बच्चों की एकेडमिक स्किल्स और उनकी Literacy Skills, क्योंकि बुक्स हैं तो लिटरेसी इसका मेन फीचर है। आ, सबसे पहले हम उन स्टडीज़ को देखते हैं जो ये कहती हैं कि e books are better than the print books. हमारे पास स्ट्रॉस की और गयाना की एक स्टडी है 2017 की। उन्होंने तकरीबन डेढ़ से दो साल तक के बच्चों के ऊपर एक स्टडी की है और उनको ये अंदाज़ा हुआ कि ई बुक्स के थ्रू बच्चों ने नए वर्ड्स को सीखा है और उनकी ज़्यादा इंगेजमेंट है किताब के साथ निस्बतन प्रिंट बुक के। प्रिंट बुक को बच्चे जल्दी छोड़ देते हैं, ई बुक्स को बच्चे जल्दी नहीं छोड़ते, उस पर उसका फोकस और इंगेजमेंट ज़्यादा रहता है और अटेंशन ज़्यादा है। दूसरी स्टडी 2016 की है और उसके अंदर बताया गया है कि तीन से चार साल तक के बच्चों की रिसेप्टिव वोकैबुलरी जो है उसका स्कोर बेहतर हुआ है जब उन बच्चों ने ई बुक के थ्रू स्टोरीज़ को पढ़ा है, जबकि जब उन्होंने प्रिंट के थ्रू पढ़ा था तो उनकी रिसेप्टिव वोकैबुलरी का जो स्कोर था वो इतना अच्छा नहीं था। आ, उसके अलावा हमें स्टडीज़ ये भी बताती हैं कि जब हम टैबलेट्स के थ्रू पढ़ाते हैं बच्चों को या उनको हम आ, किसी भी फॉर्म में गैजेट्स देते हैं, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स, तो डेफिनेटली उनका लिटरेसी के ऊपर बहुत बेहतर इफ़ेक्ट है। आ, मिसाल के तौर पे एक बहुत ही बेहतर इफ़ेक्ट हमें मिलता है आ, जब वो अपने पेरेंट्स के साथ, टीचर्स के साथ या बड़ों के साथ मिलकर उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक बुक को पढ़ते हैं तो ज़्यादा बेहतर नताइज सामने आते हैं। कुछ स्टडीज़ हमें ये बताती हैं कि अगर प्रॉपरली ई बुक डिज़ाइन हुई हो और उसके फ़ीचर्स बहुत अच्छे हों, उसका जो रिटन ई बुक का फॉर्मेट है वो बहुत ही अच्छा हो, तो उसके रिज़ल्ट ट्रेडिशनल बुक से बहुत बेहतर आ जाते हैं। यहाँ तक कि कि उसके अंदर जो आपके इंटरेक्टिव फ़ीचर्स होते हैं वो एडल्ट का काम करते हैं और वो रीड अलाउड कर रहे होते हैं, वो डिफ़िकल्ट वर्ड्स के मीनिंग को एक्सप्लेन कर रहे होते हैं, वो खुद इसके फोल्डिंग प्रोवाइड कर रहे होते हैं जहाँ बच्चा टेक्स्ट को बेहतर तरीके से समझ सकता है और वो उसके अंदर जो नरेटिव वॉइस है वही तमाम चीज़ें समझा रही होती है। और एडल्ट से बेहतर बच्चों की आ, के लिए ई बुक्स की जो फ़ीचर्स हैं वो कई केसेस में बेहतर काम कर रहे हैं और बेहतर आउटकम्स आ रहे हैं और बच्चों की स्टोरी कॉम्प्रिहेंशन जो है वो ज़्यादा बेहतर है आ, आपके प्रिंट बुक के निस्बत।
लेकिन सारी स्टडीज़ हमें ये नहीं बता रही। कुछ स्टडीज़ हमें ये बताती हैं कि कुछ और रिजल्ट्स भी मौजूद हैं। मिसाल के तौर पे एक यूएस में स्टडी हुई ट्वेंटी फोर्टीन में चार साल तक के बच्चों के ऊपर, और what they found के उनको लगा कि ना ई बुक और डिजिटल बुक दोनों के फॉर्मेट के साथ जब पढ़ाया गया तो Literacy Skills में कोई भी ख़ास डिफरेंस मौजूद नहीं था। ट्वेंटी सेवनटीन की एक स्टडी हमारे सामने मौजूद है, आ, उसके अंदर भी कोई डिजिटल या आपकी प्रिंट बुक के दरमियान जो डिफरेंसेस होने चाहिए पढ़ाने से उनको वो डिफरेंस नहीं मिले, बल्कि उनको ये लगा कि जो बच्चों की स्टोरी रिकॉल करने की क्वालिटी है वो बेहतर है, और वो आ, कहाँ बेहतर है, प्रिंट बुक के साथ बेहतर है। आ, फिर एक और इफ़ेक्ट जो हमारे सामने आता है ट्वेंटी फोर्टीन की एक स्टडी में, उसमें ये आया कि जो हमारी प्रिंट बुक्स हैं वो ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं लर्निंग के लिए डिजिटल बुक की निस्बत, बच्चे उसमें ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट होते हैं। और ट्वेंटी ट्वेंटी की एक आ, हमारे पास स्टडी मौजूद है जिसको हम मेटा एनालिसिस कहते हैं, जिसमें तमाम जो स्टडीज़ पहले हो चुकी हैं और क्वालिटी स्टडीज़ हैं जिनके रिज़ल्ट पे आप रिलायबल कर सकते हैं, ये उनका मेटा एनालिसिस है। अब वो क्या बताती हैं, आ, वो हमें ये बताती हैं कि जो इम्पैक्ट है ई बुक का लिटरेसी आउटकम के ऊपर वो कोई सेटिस्फैक्ट्री नहीं है और उसका कोई सिग्निफिकेंट डिफरेंस नहीं है। और आ, अगर हम प्रिंट बुक को देखें तो कई जगह पे प्रिंट बुक का इफ़ेक्ट बच्चों की Literacy Skills पे बेहतर है ई बुक की निस्बत। यानी ई बुक के लिए जो हाइप अप क्रिएट किया गया है वो एक्चुअली कोई ख़ास हाइप अप नहीं है आ, जिसको हम आ, सामने रखते हुए इन गैजेट को ज़रूर इंट्रोड्यूस करें। सो हमारे पास ये कॉन्फ्लिक्टिंग रिज़ल्ट मौजूद हैं।